हेलो फ्रेंड्स, तो इस पार्ट के अंदर हम कवर करेंगे अपने topic factors of soil formation. तो क्या हमारी Soil का मतलब मिट्टी का जो फॉर्मेशन होता है उसके क्या फैक्टर्स हैं, क्या एलिमेंट्स हैं ना, उसके बारे में हम इसके अंदर पढ़ेंगे। The major factor of soil formation, जो मेजर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से Soil फॉर्मेशन होता है, are the nature of the parent rock. वो क्या है, हमारे प्रकृति में प्राकृतिक जो पेरेंट रॉक होते हैं, जैसा कि हम लोगों ने ऊपर अभी पिछले वीडियो में देखा था, देखिए ये हमारे पेरेंट रॉक कहलाते हैं जो हमारे नेचर के अंदर ऑटोमेटिकली होते हैं, ठीक है। तो इन पेरेंट रॉक का जो मेन होता है हमारे नेचर के अंदर और जो क्लाइमेट फैक्टर होता है उसकी वजह से हमारा Soil फॉर्मेशन होता है। Other factor are the topography, और जो और फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से Soil का फॉर्मेशन होता है वो सब क्या होते हैं, टोपोग्राफी होते हैं। मीन्स कि उस जगह का लैंड कैसा है उसके according. Role of organic material and time taken for the composition, और जो हमारे रोल में ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं, ठीक है, उनसे रिलेटेड और उनका जो रोल होता है, साथ ही साथ जो टाइम लेता है हमारी मिट्टी के बनने की जो संरचना होती है, कंपोजिशंस होते हैं, उनको बनने के लिए जो भी टाइम लगता है, इन सारी चीज़ों को मिल करके ये सारे फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से हमारा Soil फॉर्मेशन होता है। All these differ from place to place, ये सारी चीज़ें अलग-अलग होती हैं अलग-अलग लोकेशन के हिसाब से। जैसे कि ये देखिए इस डायग्राम के अंदर Soil कैसे बन रहा है। Parent rock determine a colour, texture, chemical property, mineral content, permeability. Means parent rock क्या क्या हमारा डिफाइन करता है, ये डिटरमाइन करता है कि रॉक Soil का कलर कैसा होगा, टेक्सचर कैसा होगा, उसकी केमिकल प्रॉपर्टी क्या होगी, साथ ही साथ उसका मिनरल क्या होगा, उसके बाद हमारा उसका कंटेंट क्या होगा और उसमें क्या परमेबिलिटी होगी, क्या उसकी प्रवेशता होगी, ठीक है। फिर क्लाइमेट, क्लाइमेट के अंदर वो टेम्परेचर डिसाइड करता है, रेनफॉल इन्फ्लुएंस डिफाइन करता है, रेट ऑफ वेदरिंग डिफाइन करता है और क्या उस तरह की ह्यूमस फॉर्मेशन होगी, वहाँ की नमी कैसी होगी। तो ये क्लाइमेट की वजह से वहाँ पर डिपेंड करता है कैसा Soil होगा। Time determine thickness of soil profile, ये टाइम बताता है कि कितना उस Soil की थिकनेस है, कितनी उसमें थिकनेस है Soil के अंदर। Flora fauna and micro organism, means flora fauna ये हमारी वेजिटेशंस हैं, पेड़ पौधे हैं, और micro organism affect the rate of humus formation. ये क्या करता है, हमारी नमी का जो फॉर्मेशन होता है Soil के अंदर उसको अफेक्ट करता है। कौन? पेड़ पौधे। पेड़ पौधे होंगे तो वहाँ पे अच्छी नमी होगी उस Soil के अंदर। फिर रिलीफ क्या है, वहाँ का एल्टीट्यूड क्या है, वहाँ की स्लोप क्या है, ये डिटरमाइन कराता है कि किस तरह का हमारा संचय होगा Soil का, क्या कैसा ढेर होगा, वहाँ की ऊंचाई कैसी है उस लोकेशन की, वो एरिया कैसा है, स्लोपी है कि कैसा है। तो ये सारी चीज़ें हमारी बताती है कि कैसा हमारे Soil का एक्यूमुलेशन होगा, संचय कैसा होगा, ठीक है। अब ह्यूमस क्या होता है कि जो हमारे पार्ट ऑफ Soil होते हैं, Soil का जो पार्ट होता है उसके अंदर जो डेड प्लांट वगैरह आते हैं, जैसे कि अब जो जहाँ पेड़ लगा है, ठीक है, वहाँ पे बहुत सारे ऐसे पेड़ होंगे जहाँ से जिसकी पत्तियाँ ख़राब हो गई होंगी, वो गिर जाती हैं ज़मीन में और फिर वो मिक्स हो जाती हैं Soil के साथ। तो ये सब क्या होता है, एक तरह से ये हमारी नमी के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि वो सारी चीज़ें फ्लोरा फौना जो है, जो भी पेड़ पौधे हैं वो गिरते हैं, ठीक है, तो वो गिरने के बाद क्या होता है, उसमें पार्शली डीकम्पोज हो जाते हैं ऑर्गेनिक मैटर के साथ। तो ये हमें बताते हैं कि वहाँ का ह्यूमस फॉर्मेशन कैसा होगा। ये सारे फैक्टर हैं जो अफेक्ट करते हैं हमारे Soil फॉर्मेशन की, कि किस तरीके का उस जगह का लोकेशन है, क्लाइमेट है, कैसा वहाँ का माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, फ्लोरा फौना है, टाइम है, पेरेंट रॉक कैसा है, रिलीफ कैसा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि किस तरीके का Soil फॉर्मेशन उस पर्टिकुलर जगह पर होगा। तो ये सारे फैक्टर हमारे अफेक्ट करते हैं Soil फॉर्मेशन के अंदर। तो अगर आपसे पूछा जाए कि क्या फैक्टर हैं जो अफेक्ट करते हैं, तो आप ये डायग्राम के थ्रू बता सकते हो कि ये सारे फैक्टर्स हैं जो हमारे Soil फॉर्मेशन पे अफेक्ट डालते हैं, ठीक है। Time, climate, parent rock, flora fauna and micro organism, relief, ये सारे फैक्टर्स हमारे अफेक्ट करते हैं। तो आइए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा degradation of soil and conservation measures. Means कि जो हमारे Soil की डिग्रेडेशन है, मिट्टी की जो हमारे मिट्टी जो हमारी डिग्रेड हो रही है, ठीक है, उसको हम उसके बारे में जो मिट्टी की दुर्दशा हो रही है, डिग्रेड हो रही है, उसके बारे में, और जो उसके लिए हमें कंजर्वेशन मीन्स किस तरीके के उसकी सुरक्षित रखने के लिए जो उपाय मेजर्स लेने होंगे उनके बारे में हम इस टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे। Soil इरोजन, देखिए सबसे पहले क्या आया, Soil इरोजन। Soil इरोजन क्या है, जब हमारी मिट्टी क्या होती है, जिस जो हमारी मिट्टी का टॉप फर्टाइल लेयर होता है Soil का, जिसमें उपजाऊ जिसको कहते हैं मिट्टी का उपजाऊ सतह जो होता है वो अपना जब खोने लगता है तो उसी टाइम को हम क्या कहते हैं, Soil इरोजन कहते हैं। हमारी मिट्टी जो है वो लेस फर्टाइल हो जाती है। And depletion are the major threat. Depletion means कि जो हमारी क्वांटिटी और नंबर्स में कमी आ जाती है, ठीक है।
Are the major threat to soil as a resource. ये सबसे बड़ा थ्रेट है, परेशानी है हमारे Soil के लिए as a resource. Both human and natural factors can lead to degradation. हमारे ह्यूमन इंसान और जो हमारी नेचुरल फैक्टर है वो दोनों लीड कर रही हैं हमारे Soil की दुर्दशा के लिए, डिग्रेडेशन के लिए। Factor which lead to soil degradation, वो फैक्टर जो हमारे लीड कर रही है Soil के डिग्रेडेशन के लिए आर डिफॉरेस्टेशन और ओवरग्रेजिंग और over use of chemical fertilization, fertilizer और पेस्टिसाइड्स। मीन्स कि जो हमारे फैक्टर हैं जो हमारे Soil को डिग्रेड कर रही हैं वो क्या क्या हैं, जैसे डिफॉरेस्टेशन मीन्स कि फॉरेस्ट एरिया का धीरे धीरे जो कमी हो रही है, डिक्रीज़ हो रहा है, धीरे धीरे पेड़ लोग काट दे रहे हैं। साथ ही साथ ओवर ग्रेजिंग, क्या जो चराई हो रही है, केमिकल फर्टिलाइजेशन का जो एक लिमिट यूज़ करना चाहिए उसका ओवर यूज़ हो रहा है, पेस्टिसाइड्स वगैरह का ज़्यादा यूज़ हो रहा है। साथ ही साथ रेन वॉश, लैंडस्लाइड और फ्लड, इन सारी वजह से क्या हो रहा है, हमारा Soil जो है वो डिग्रेड हो रहा है, उसकी जो मिट्टी की जो दुर्दशा हुई जा रही है वो सारी चीज़ें इन लोगों, इन फैक्टर्स की वजह से हो रहा है। Some methods of soil conservation are listed below. अब ये रीज़न तो पता चल गया कि क्यों हमारी मिट्टी की दुर्दशा हो रही है, क्यों उसकी उपजाऊ क्षमता कम होती जा रही है। अब उसको कंजर्व करने के लिए किस तरह के मेथड्स को यूज़ करना होगा ये हम नीचे देखेंगे। पहला क्या है, मल्चिंग। मल्चिंग क्या है, the bare ground between plant is covered with a layer of organic material like straw. जो हमारा बेयर ग्राउंड होता है जो प्लांट के बीच में होता है उसको कवर्ड किया जाए with a layer of organic matter like straw. Straw वगैरह का यूज़ करके उस लेयर को हम आ, क्या करें, कवर कर दें। It help the retain soil moisture. इससे क्या होगा, हमारी मिट्टी की जो मॉइस्चर नमी होगी वो क्या होगी, सेव हो जाएगी, रिटेन हो जाएगी, रुकी रहेगी। ठीक है, मल्चिंग क्या होता है, ये एक लेयर होता है मटेरियल का जो कि अप्लाइड किया जाता है Soil के सरफेस के ऊपर, जिससे क्या होगा, उसकी नमी जो है वो बरकरार रहेगी। फिर दूसरा आता है कंटूर बैरियर, मीन्स कि stone grass soil are use to build barrier. जो मिट्टी, पत्थर, ग्रास, इन सारी चीज़ों का यूज़ करके रोक लगाना ताकि क्या हो, कंटूर हो। Trenches are made in front of barrier to collect water. खाई बनाया जाता है बैरियर्स के पास में, मतलब जो बैरियर्स मीन्स रोकने के लिए, ताकि हमारी जो वो है रूपरेखा है, कॉन्टूर जो है, रूपरेखा जो है वो उस चीज़ से क्या हो, बचे। तो ये स्टोन, ग्रास और Soil का यूज़ करके बिल्ड किया जाता है बैरियर को, ताकि उसके रूपरेखा के साथ साथ बैरियर्स बनाए जाते हैं, खाइयाँ बनाई जाती है ठीक उसी बैरियर्स के सामने, ताकि वहाँ पे पानी भी कलेक्ट हो जाए। फिर आता है रॉक डैम। डैम बनाया जाए, rock dam. Rock dam are piled up means कि ढेर लग जाना, रॉक का जहाँ पे ढेर लगा दिया जाए to slow down the flow of water, ताकि हम पानी के बहाव को धीमा कर सकें। This prevent gullies and further soil. इससे क्या होगा, डीप वैली बनने से, मतलब कि बहुत ज़्यादा पानी जब बहेगा, बहुत ज़्यादा फ्लो रहेगा Water का, तो क्या बन जाएगा, वहाँ पे एक बड़ी सी वैली बन जाएगी, डीप वैली बन जाएगी। तो उस चीज़ को बनने से रोकने के लिए हम क्या करेंगे, कई सारे रॉक का ढेर लगा देंगे, जिससे उसका फ्लो भी पानी का कम हो जाएगा और हमारी Soil का जो Soil लॉस भी कम हो जाएगा और वहाँ पे गलीज भी नहीं बनेगी। ठीक है, देखिए ये डायग्राम है टेरेस फार्मिंग का, किस तरीके से टेरेस फार्मिंग हुआ होता है छतों के ऊपर, फिर साथ में कॉन्टूर प्लगिंग हुआ जाता है वो देखिए, और यहाँ पे दिखाएगा आपका शेल्टर बेल्ट, किस तरीके से शेल्टर बेल्ट बनाया जाता है। तो देखिए अभी यहाँ पे नेक्स्ट है टेरेस फार्मिंग, किस तरीके से टेरेस फार्मिंग की जाती है। ब्रॉड फ्लैट स्टेप और terrace are made on the step slope so that the flat surface are available to grow crop. बड़े बड़े फ्लैट स्टेप्स बनाए जाते हैं, टेरेस, टेरेसेस बनाए जाते हैं, ताकि क्या हो वहाँ पे उस स्लोप पे जो ढलान है वहाँ पे फ्लैट सरफेस बन सके और वहाँ पे वो क्रॉप्स को ग्रो कर सके। जैसा कि आप पिक्चर में यहाँ पे देखे हैं कि ये क्या है, स्लोप है, ढलान है, तो यहाँ पे ऐसे स्टेप्स बनाए जाते हैं, ऐसे काट काट के यहाँ पे प्लेन सरफेस बनाया जाता है ताकि उस पर वो लोग क्या कर सके, ग्रो कर सके क्रॉप्स को। They reduce the surface run off and soil erosion. इससे क्या होती है, सतह का अपवाह होना, मीन्स कि जो हमारी सरफेस है, सतह जो है वो भागे ना और Soil इरोजन भी ना हो, मिट्टी जो है हमारी ख़राब भी ना हो। फिर आता है intercropping. Different crops are grown in alternative row. जो different cropping means, intercropping means कि दो क्रॉप्स के बीच में एक अलग तरीके का क्रॉप उगा देना। तो अलग अलग तरीके के क्रॉप्स को हम अल्टरनेट रो में क्रॉप्स को ग्रो करें। Are sown at a different time to protect the soil from rain wash. हाँ, इससे क्या होगा कि हमारी Soil बची रहेगी रेन वॉश से, मतलब पानी की वजह से मिट्टी जो है बहे ना। फिर आता है कॉन्टूर प्लगिंग। कॉन्टूर प्लगिंग क्या होगा, समोच्च जुताई जिसको कहते हैं। Ploughing parallel to the contour of a hill slope, इसको पहाड़ों के हिल्स पे बनाया जाता है, स्लोप्स पे बनाया जाता है। To form a natural barrier, ताकि वो नेचुरल बैरियर्स बना सके, रोक बना सके, जिससे कि Water का फ्लो जो होगा नीचे की तरफ स्लोप पे धीमा हो। ठीक है, फ्लो डाउन द स्लोप, ताकि वो नीचे की तरफ फ्लो करे पानी, ऊपर की तरफ नुकसान ना करे ज़्यादा। फिर आता है शेल्टर बेल्ट्स। फिर शेल्टर बेड्स बनाए जाते हैं। अब ये शेल्टर बेड्स क्या होता है, ये एक बैरियर होता है, ट्री का यूज़ करके, श्रब्स वगैरह का यूज़ करके बनाया जाता है, जिससे कि वो प्रोटेक्ट करते हैं उसको विंड और आंधियों से, विंड और स्टॉर्म से।
तो in the coastal and dry region, जो हमारी कोस्टल और ड्राई रीजन्स होते हैं वहाँ पे रो ऑफ ट्री, ट्री को रो में लगाया जाता है, प्लांट किया जाता है to check the wind movement to protect the soil cover, ताकि वो हवा का बहाव किस तरफ है उसको चेक कर सके और अपने Soil को कवर कर सकें, प्रोटेक्ट कर सकें, ठीक है। तो ये हो गया किस तरीके से हम अपने Soil को डिग्रेड करते हैं, किस तरीके से हम उसको प्रोटेक्ट करते हैं। इसके बाद ये देखिए एक दो एक्टिविटी दी गई है यहाँ पे। Take a two tray A and B, ठीक है, A and B same size का आप लीजिए। Make a six hole at one end of this tray, हर, अम, छः होल बनाइए at one end of this tray, इसके एंड में। उसके बाद आप यहाँ कॉर्नर में जैसे बना लीजिए छः, छः टो होल्स बना लीजिए। And then fill them with the same amount of soil, और फिर उसके अंदर आप सेम अमाउंट ऑफ Soil जितना इसके अंदर डालिए उतना ही इसके अंदर भी Soil आप डाल दीजिए। Leave the soil in tray A bare while sow wheat और grain rice grain in tray B. आप इसको ऐसे खाली छोड़ दीजिए और यहाँ पे आप वीट और राइस ग्रेन को लगा दीजिए बी वाले ट्रेन में। When grain, when grain is tray B has grown, जब बी ट्रेन का ग्रेन जो है ग्रो कर जाएगा, फ्यू सेंटीमीटर हाई, कुछ सेंटीमीटर हाई हो जाएगा, तो place both the tray in such a way, दोनों ट्रे को आप इस तरीके से रखिए that they are on a slope, जैसे कि वो एक स्लोप पे हो, ठीक है। Pour, uh, uh, pour one mug of water from same height into each tray, दोनों पे, uh, उतने ही हाइट से आप मग्गे, मग्गे से आप क्या करिए, पानी उस पर डालिए। Collect the muddy water that trickle down the hole of both tray in two separate container. आप क्या करो, कलेक्ट करो उस मिट्टी मिले हुए मडी Water को, मटमैले पानी को, जो कि उस होल से दोनों ट्रे से निकल करके दोनों सेपरेट कंटेनर के अंदर आ रहा है, ठीक है। And compare how much soil is wash, uh, washed out of each tray. फिर आपको देखने को मिलेगा कि कितना ज़्यादा Soil धुल रहा है हर ट्रे के अंदर से। जैसे देखिए इसके अंदर बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पे कुछ उगाए नहीं आप, और लेकिन यहाँ कुछ उगाने से, यहाँ जगह कम होने से क्या हो रहा है कि Soil आपकी कम निकल रही है, बह रही है, और इसमें ज़्यादा बह रही है। तो यही सारी चीज़ें पीछे दिया हुआ है कि किस तरीके से आप Soil को अपने कंजर्व कर सकते हो डिग्रेड होने से और बचा सकते हो, उसको सुरक्षित रख सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट पार्ट को कवर करेंगे। तो इससे रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड डिग्रेडेशन ऑफ Soil और कंजर्वेशन मेजर से रिलेटेड आपको कोई भी इशू होगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And thank you so much.